तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel HP tuition classes में। तो काफ़ी बच्चों की क्वेरीज है, क्वेश्चन है, उनके डाउट हैं class five, eight, nine and eleven के कि सर compartment exam result कब आएगा और ऑनलाइन आएगा या फिर ऑफलाइन आएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इसी टॉपिक का डिस्कस करेंगे, पूरी बात को ध्यान से समझना, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर मेंशन किया गया है result of common compartment school examination, जिसको री एग्ज़ाम बोलते हैं, will be declared on tenth May two thousand twenty four. कहने का मतलब दस मई दो हज़ार चौबीस को आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है। रिजल्ट आपका आएगा ऑनलाइन। यहाँ पर मेंशन किया गया students of classes five, eight, nine and eleven में access their result through the following link. सबसे पहले edudel dot nic dot in type करना है गूगल पर, होम पेज आएगा डी ओ ई का, वहाँ पर compartment result 2024 शो होगा, क्लिक करना है। वहाँ पर आपको student ID, date of birth, class, section, visual code fill करके सबमिट करना है। आपका रिजल्ट आपके सामने स्क्रीन पर होगा, सेम एनुअल के जैसा ही, ठीक है। तो यही इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। बाकी आप ऑनलाइन रिजल्ट कैसे चेक करोगे इस टॉपिक पर मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही था। आपका रिजल्ट 10 मई 2024 डेट को आएगा, वो भी ऑनलाइन, ठीक है। बाकी किसी प्रकार की कोई क्वेरीज है, पासिंग क्राइटेरिया क्या है या फिर कोई और टॉपिक है आपकी, तो कंपार्टमेंट एग्ज़ाम से रिलेटेड हर एक प्रकार की टॉपिक पर मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ। कमेंट में लिंक ओपन करके आप देख सकते हो, सभी टॉपिक पर अलग-अलग सेपरेट वीडियो आपको मिल जाएगी, बिना किसी डाउट के अपने डाउट क्लियर कर सकते हो, ठीक है। और सबसे इम्पोर्टेंट, जितने पेपर आपके हुए हैं उनके सॉल्यूशन भी अपलोड हैं, कमेंट में लिंक मिलेगी, ओपन करके आप देख सकते हो, अपने स्कोर चेक कर सकते हो, तो कर लेना, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching and take care.